हाई गाई वेलकम टू मनिशा व्लोग चैनल तो मैं आप आज में आपके साथ शेयर करूंगी चिकन बेसन पकोड़ा तो चली स्टाट करते हैं तो यह है चिकन जिसको मैं अच्छे से वाश कर ली थी इसमें मैं एड की हूँ लाल मिश पाउडर हल्दी नमक और चिकन मसाला और पीखा किंकी पकोड़े तीखे इचे लगते हैं तो बहुत सारा लाल मिश पाउडर अधरक और अलहसन का पेस्ट उसकी बद में इसमें डाले मिक्स करके मैं रख दी थी 10-15 मिनट के लिए तो यह मस्टर्ड ओयल ही आप यूज करें तो ज्यादा बेटर रहेगा और मेरे पास चिली फ्लेक्स भी रखा हो था तो मैं वह भी एड कर दी थी तो अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप उसको एड कर दो और आप ग् 10 मिनट हो गया है अब चली देखते हैं तो यह बहुत अच्छे से मसालो में मैगनेट हो गया था बहुत अच्छे से मिक्स हो गया था सारे मसाले बहुत अच्छे से कोट हो गया थे चिकेन में और आप चाहो तो इसमें कॉन फ्लॉर भी डाल सकते हैं कॉन अगर आपके पास तो बस इसको ऐसे फ्राइ कर लेंगे और यह बहुत ही क्रिस्पी बना था आप आगे देख रहा और इसको आप खाये चिली सॉस से तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा या फिर आप घर में ही चटनी बना लीजे उसके साथ भी बहुत ही यम्मी यह लगने वाला है और टेस्ट रियली उतारी बहुत अच्छा लग रहा था तो आप भी यह पकोरे जरू ट्राइ करना कर अखए बहुत है यति विद्ड़ करें से लोका फिर डूला हुत है विवेगा इसनी है । झाहा बन सबस्तों अभी करें से अवओ बहुत है तो एक रहाल है working कि अाग जरापार कि अजड़े हैं कि अल्ड़ाँ प्रूल भाल लिए रचिछ झाल कि अल्ड़ास झाल झाल झाल